हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक पूमाई चैनल दोस्तों देखिए इस गुडूल के पोधे में कितने सारे मिली बर्ग लगे हैं वैट मकडी इसको हटाने के मैं आपको घरेली उपाए बताऊंगा अब मात्र आगर आप दोर प्या खर्च करते हैं तो आपके सारे प्लांट से मि गिरा देते हैं और फूल आपको खिलने नहीं देते हैं तो इसका रिमूब करने का तरीका मैं आपको इस वीडियो में सेर करके बताऊंगा चायों भूंडी के पोधे में लगे हो सफ्येत तेला वाइट मकडी या बैगन के तो मैं आपको घरेली चीज से लिकुड फटिला सबस्य तो आपको खराब कर देंगे रवाइट रंके होते हैं जैसे ही मौूसम में बदला रहता है और प्लांट्स में एक प्लति łat़या ऐ estar ano K Bunny comment और थाटा है कलिया इस समय इसमें बहुँ ज्यादा संख्या में प्लांट्स में आए हुई है दोस्तों आप किचन में तो हींग का प्योग जरूरी करते हैं इसमें एंटी फंगल का इंटी अक्साइड का गुन पाया जाता है हमारे पौदे का गुरुत बड़त हैं कीट फदांगे का ज क्योंकि इसमें एंटी अक्साइड का गुन पाया जाता है एंटी फंगल का भी गुन पाया जाता है या हम इस्प्रे करने से जो भी कीट फटंगे वह सभी खतम हो जाता है और हींग के पौडल में का ऐसा गुन होता है कि आपको प्लांट्स को हरा भरा रखता है चाय प्यत सेल्दी रहेंगे और पूरे प्लांट से आपके रिमूब हो जाएंगे क्योंकि ये मिली बार बहुत खराब कर देते हैं और फल वाले पौधे को भी आपने नहीं देते हैं देखिए बैगन के पौधे में भी कितने सारे मिली बार का टेक इससे में हुआ और मदलते मौसम के चलते इसमें ऐसा होता है तो इसे महिने में एक बार जरूर आप इन सभी लिकुट पुटि लायर को बना कर इसका स्प्रे कर दीजिए आपके मिली बार गॉयट मकडी और सभ आने के लिए आप होममेट लिकुट फेटिलाजर बना कर पौधे में दीजिए पौधे का ग्रोध बड़े या कलिया आएंगी या पूल खेले में बड़े-बड़े आकार में देखिए दोस्तों है इसका किचेन में उप्योग होता है तो इसका आपको एक चमच ले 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 देलना है इसमें सलफर की मातरा ज्यादा होती है तो इसको आपको आधा लिटर पानी में डाल कर इन प्याच के जो छिलके इसको अपको रख देना है धकन बंद करके दो से तीन दिन तक उसके बाद आपको इसका च्छान के लिकुट घोल बना लेना इन दोनों में इंटी इंटी फंगल का गुन पा जाता है या इसका छिड़काव करने से सारे रोग जड़ से खतम हो जाता है देखिए इस तीन दिन के बाद आप चछनी से इस लिकुट फटिलाजर जो गोल तयार होता है उसको छान लीजिए छानने के बाद दोस्तों प्याच के जो लिकुट फ भर कर पूरे प्लांच को आपको इस्प्रेक कर देना अच्छी तरह से आप मिक्स करके इस्प्रेक करने आले बोतल में आप भर लीजिए या लिकुट फटिलाजर में अंटी फंगल बुन पा जाता है या आपको क्युट फटंगे को जोड से सफाय करता है चाई मीली उपर भाग में पूरी एक भी कीड़े नहीं एगा李यर रार मिली बर्ग लेकिन अंदर भाग ने देखिए वायट मिली बर्ग दुनिया भर का इसमें लगे जैसे प्लांच के हरे पत्ति में आपका इसी आ प्लांच की प्त्ति वीं कर देना है ग्याता है जैसे इसका पीषे फर्टिलाजर को बनाई है इसमें बहूत सारे एंटिफंगल का गुन्पायाता है और इसका इसमेल से भी बहुत शारे מलीबर्त इसी तरह से गयाब हो जाते है देखुए इस रिपति अधे सी व्होंगे लगे रहे 가족 है इस्का शुरे आपको जहां जाए है वहां कर देना है जिससे आपके मिंदी बर्क पुरह रिमूव हो जाएंगी, प्लांट साथ SCARCEorit. तो इस healthy plants में कलिया एम फूल ज्यादा मात्रा में खिलेंगे जोस्तों इसके उपरी भाग में भी आपको पूरा प्रांस को नहला दीजिए जिससे इस्तुरे कर देने से एक हैदा हो कि जो भी इसमें मिली बर्ट का टेक हुआ है या और फिले का सदिक विलूब हो जाएंगे इसले को उप्री भाग में तो करना रहा है ओपर भाग में भी पूरा प्राइप व्रॉप्ल हमें इतना पाउर्फूल है इसका इस्प्रेश करने से आपको 5-10 मिनिट में सारे मिली बर्ग वाइट किल्या यह सफेट तिला सब हटके निकल जाता है प्लांट्स आपका रोगमुप्त हो जाता है रोगमुप्त प्लांट्स में कलिया बहुत ज्यादा संख्या में आती है देखि उसका इस्प्रे करने के कुछ घंटे के बाद ही सारे कीट फतंगे सभी आपके प्लांट से रिमीव हो जाएंगे और प्लांट से आपका हेल्दी ग्रोध करेगा या देखिए वाइट कीड़ा लगा हुए पूरा छोटे-छोटे इसमें भिंडी के पौधे में इसके बाद द पानी का स्प्रे करने से और आपको प्लांट से पुरे हफ स्प्रे कर दो आपको प्रांट है नहीं तो प्लांट Educalory के मिली ऑर्ग दिन में हिसारे अभड़ गाए और पत्ती में ये बहुना है तो आप इसी तरह से हिंग का पानी और प्याच का छिलका का लिकुट फोटिलाजर बना कर सभी प्लांट्स में दीजिए और उच्छड़काओ करिए जिससे मिली बर्ग आपके पुरंथ भाग जाएंगे और प्लांट्स आपका हेल्दी रहेगा इसलिए आप प्लांट्स में हिंका पौडर का घोल और प्याच के छिलके का लिकुट फेटिलाजर का घोल इन सभी को दीजिए प्लांट्स आपके हिल्दी रहेंगे और कोई भी कीट फटंगे नहीं लगेंगे देखिए इस बैगन के पौदे में भी सभी मीली बर्ग वाइट मकडी हट गये हैं इसी का इस्प्रे करने से इसलिए आप इसका घोल बनाकर हर एक पंद्र दिन के अनकाल में करिए प्लांट्स आपके हिल्दी रहेंगे और आपके प्लांट्स में मीली बर्ग सफेद तेला का अटेक नहीं होगा और प्लांट्स आपके हरे भरे रहेंगे देखिए दोस्तों यहां भी मीली बर्ग लगा हुआ था मगर इसका इस्प्रे से सभी मीली बर्ग गयब हो गये हैं और प्लांट्स मेरा हिल्दी और कलिया से धिरा हुआ नजर आ रहा है इसलिए आप इसका प्रांट्स में तो क्सार्ड कोई विठन के लातशी और क्राइए और Тыद आपका त्र took दोस्तों अगर प्लांट्स इसलायता और प्लिया और ऑग भी वुढ़ी नहीं । मिलते हैं फिर अगले बड़ियों में नहीं किसी जानकारी के साथ नहीं किसी टोपिक के साथ तब तक अपने सेफ रखी और इन प्लांट्सों में आप इस लिकूट पटेलाजर को गोल बना कर दीजिए पौदे में अच्छे से हिल्दी रहेंगे मिलते हैं अगली वीडियो में बाई बाई टाटा